अगर आप लोग पहली बार इस चैनल पर आए हूँ तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए तो मैं आज इस वीडियो पर रेक्शन करने जा रहा हूँ उस वीडियो का नाम है ट्रेवल टू नेपाल तो नेपाल के बारे में है फुल हिस्ट्री और डोकुमेंटरी है नेपाल के बारे में मुझे बहुत से लोगों ने कमेंट किया था कि नेपाल के बारे में भी कुछ वीडियो बनाओ तो मैं उन लोगों के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ तो देखें नेपाल के बारे में मैं ये वीडियो उर्दु में ही है जानी टीवी जो की पाकिस्तान का ए उन्होंने ही यह documentary बनाया, नेपाल के बारे में भी आप लोगों को पता चले, तो इसलिए में इस वीडियो को बना रहा हूँ, तो चलो, let's watch Mr. Nagal, Boy Shover, Jani TV, हम हर्चावदरी, सहीदे पाकिस्तान से ही बनाया है यह वीडियो जानी TV पाकिस्तान की यह है ना, जानी TV के तमाम साथियों और बेलियों को मेरी तरफ से, अस्सलाम अलेकुम, अब देखो हमारा नेपाल सुरू होगा है, आज हम कुछ दोस्तों की फर्माईश पर सैर करने वाले हैं जनूबी एशिया के, बुलंदो बाला पहाडी सिल्सलों म आर्मी मानी जाती है, कहा जाता है, एक एठारा सो पंद्रा से पहले, अंग्रेजों ने निपाल पर कब्जा करने की कोशिश की थी, लेकिन निपाल की गोर्खा फोज ने अंग्रेज फोज को ना कूँचने चबवा दिये थे, यही वज़ा है, बहुत ही खेमस हैं नेपाल के आर्मी, आप लोगों को पता होगा, और ना ये कौम अजादी का दिन मनाती है, हमारे आजादी नहीं मनाई जाती है, क्योंकि हम अजादी थे हैं सुरू से, अगर आपने अभी तक यूट्यूब पर मौजूद हमारा चैनल जानी टीवी सबस्क्राइब नहीं कि इनके च नीपाल एक ऐसा मुलक है, जहाँ पर ज़्यादा हिंडू मजब के पैरोकार हैं, जिनकी तदाद नीपाल की कुल अबादी का 82 फीसद है, जबके दूसरे नमबर पर बुदमत के पैरोकार हैं, जो 9 फीसद के करीब हैं, 5 फीसद के करीब मुसलिम जबके बाकी इसाई और द ये रकबे के लिहास से दुनिया भार में 93 नमबर पर आता है। निपाल रकबे के लिहास से बंगला देश से सिर्फ 389 मुर्बा किलो मीटर चोटा है। लेकिन दोनों मुमालक की अबादी में बहुत ज्यादा फर्क है। 2017 में लगाए गए एक अंदाजे के मताबिक निपाल की कुल अबादी 2 क्रोड 90 लाग नफूस पर मुश्तमिल है। ये मुल्क अबादी के लिहास से दुनिया भार में 48 नमबर पर शुमार होता है। यहीं पर अगर हम बंगला देश की अबादी की बात करें तो बंगला देश 16 करोड है। जो उनकी जुबान निवारी में निपा से निकला है। निपाल में सिर्फ तीन फीसिद के करीब अबादी निवारी को बतौरे मादरी जबान बोलती है जबकि निपाल की दफ्तरी जबान निपाली है दिगर बोली जाने वाली जबानों में उर्टी बोली जाते हैं निपाल जनूबी एशिया का सबसे पराना मुल्क माना जाता है लेकि निपाल में इसलाम के असार 14 सदी एस्वी से मिलते हैं जो के सूफिया कराम के जरीये निपाल में पहुँचाया गया था अजीम सूफी बजर्ग शाह वयासुदीन का मजार शाही महल से कोई 100 मीटर के फासले पर पाया जाता है निपाल में इसलाम तीन रस्तों शमाली हिन, कश्मीर और तिब्बत के रस्ते से पहुँचा है यही वज़ा है कि निपाल में बसने वाले मुसल्मान एक दूसरे से हर लिहासे मुख्तलिफ है खाँ वो बात करने का अंदाजों, रहन सेन का या खाने पीने का लेकिन तमाम मुसल्मान अबादत एक जैसी करते हैं निपाल दुनिया के गरीब तरीन मुमालक में शमार होता है निपाल की आदी अबादी रोज़ाना का सिर्फ एक अमरीकी डालर पर उज़ारा करती है 2007 से पहले तक निपाल बादशाही निजाम के अंडर था लेकिन 28 मईए 2008 के बाद जमूरी निजाम काइम हो गया और निपाल का मुझूदा नाम फेडरल डेमुक्रेटिक रिपब्लिक ओफ निपाल है 16 लाख अफराद की अबादी के साथ कटमंडो शहर निपाल का दारल हकूमत है और निपाल का सबसे बड़ा शहर होने का एजाज रहता है आपको यह सब कटमंडो है आठजार आठसो अड़ादालिस मीटर में दुनिया की बुलंद तरीन पहाड़ी माउंट एवरेस्ट पाकिस्तान के पहाड़ी सिसले कोहमालिया में निपाल और चीन की सरहत पर मौझूद है निपाल में माउंट एवरेस्ट के इलावा दुनिया की दस बुलंतरीन पहाड़ियों में से आठ बुलंतरीन पहाड़ियां मौजूद है माउंट एवरेस्ट को सबसे पहले 1953 में एड्मन्ड हेलरी और निपाली कोह पेमा तन्जिंग नारके ने सर किया था अभी तक पाकिस्तान के तीन कोह पेमा माउंट एवरेस्ट पर पाकिस्तानी जंडा गाड़ने में कामयाब हुए हैं अब तक 300 के करीब अफराद माउंट एवरेस्ट पर चड़ने की कोशिश में जान की बाजी हार चुके हैं माउंट एवरेस्ट को निपाल में सागर माता भी कहा जाता है सागर माता भोलते हम लोग निपाल में निपाल एक छोटा सा मुल्क है लेकिन फिर भी निपाल के नाम काफी वर्ड रिकार्ड मौजूद है जैसा कि दुनिया की उंची तरीन चोटी माउंट एवरिस्ट, दुनिया की बुलंद तरीन जील तेलेजो जो के 48-100 मीटर की बुलंदी पर वाकि है दुनिया की बुलंद तरीन वादी अरून वैली और इसके अलावा भी निपाल के नाम काफी गेंज वर्ड रिकार्ड मौजूद है निपाल को अगर हम नक्षे पर देखें तो शमाल तरफ से चीन जबके बाकी तीन अतराफ से भारत से घिरा हुआ है निपाल के किसी भी अतराफ में समुदर ना होने की वज़ा से कोई भी बंदर का वजूद नहीं है यही वज़ा है कि निपाल अपनी अशिया के दरामदाद और बरामदाद भारत की बंदर गाहुं से करता है निपाल का जंडा दुनिया में एक अलग तरह का जंडा है यूनिक के तोड़ा यूनिक निपाल का जंडा मुरब्बा या मुस्ततील शकल का होता है लेकिन निपाल का जंडा दो मसलसलों को मलाकर बनाया गया है दजलजले ने निपाल में 25 अप्रैल 2015 वाने वाले जलजले में पिछले 20 सालों के जलजलों का डेकार तोड़ दि yaंकर बहुती बड़ा व्रॉकम्पा था और तुरूक की बहुत रधा निपाली कह से शहर मत्य का । मेर का मनजर पेश करने लगे थे इस जल्जले से निपाल और निपाल की माईशियत मुकमल टूर पाउब की लिए जब कि आलमी अदारों और साथ मुझूद तमाम करीबी मुमालक ने इस मौका भी तो हम लोग मजबूत हो गए थी इस अब चोटा मोटा बुकम पहम लोगो न सुला दिया जबके 22,000 अफराद जखमी हो गए थे इसके अलावा 35,000 अफराद ऐसे थे जिनका घर-बार खत्म हो चुका था भारतियों को निपाल जाने के लिए पासपोर्ड की जरूरत नहीं होती बस उनके पास भारत का ID कार्ड होना जरूरी है एक वक्त में निपाल चर पाबंदी लग गया लेकि इसके बावजोद निपाल की नौजवान नसल अभी तक इन मन्शियात की आदी है दुनिया के सबसे चोटे कद के आदमी कोई कोई जब आर गई हो जाती है जिसका कद साड़े 21 इंच है इसादल पाबस्तान में संड़े वीकली हालीडे के तोर पर मनाया जाता है या सेटरड़े होता है सबसे ज़्यादा देर तक हाथ मिलाई रखने का रिकार्ड भी दो निपालियों ने बनाया था जो 42 घंटे 35 मिनट तक चलता रहा हम हाथ मिला लेते हैं खतर ना प्रिंदों की बेशमार इक्साम पाई जाती है इसलिए नेपाल को एशिया का इमाजून भी का जाता है बुद्मत के पैरोकारों के गुरू यानी गोतम बुद्धा की पैदाईश भी नेपाल में हुई थी इसलिए नेपाल के हमसाया मुमालक इतनी तेजी से तरकी कर रहे हैं इसके बावजूर अभी तक नेपाल में 10-12 गंटे लोड शेडिंग होती है अभी नहीं होती है पहले पहले होती थी आप तो लोड शेडिंग अप 24 गंटे हमारे यहां लाइटे होती है इंदू मख़ब में बहुत थोड़ी पुरा नी वीडियो है तो इसके उन्हें पता नी पता ने पता ने इस जगह सीता जनम मंदर बना हुआ है नीपाल की सबसे पसंदिदा डिश मुमो है नीपाल की करणिसी को नीपाली रुपया कहा जाता है बेशीक नीपाल एक खुरीब्हन contract है लिक्न फिर भी नीपाल का एक रुपया पाकिस्तानी एक अशारीय जीरो जेरो दो रुपY के बराबर है नीपाल का कालिंग कोड प्लस नोसोन साथर है निपाल में रेवेटरेग की टोटल लंबाई 69 किलो मीटर है निपाल में ज्यादातर बिजली हाइडरो पावर सिस्टम से त्यार की जाती है गाए निपाल का कौमी जनवर है ज्यादा अबादी हिंदू मजब के मानने वालों की वज़ा से गाए को जिबा करना या गाए का गोश्ट बनाना बिलकुल सक्ती से मना है यही वज़ा है कि गाए आपको निपाल की सड़कों पर खुली घूमती नजर आएंगी बंगाल टाइगर, रेड पांडा और बर्फानी चीते जैसी अनमोल होती जनवरों की एकसाम आपको निपाल में देखने को मिलेंगी निपाल की 50 फीसद आमदनी सियाहत से हासल की जाती है 2016 में 7,53 अफराद ने सियाहत के लिए निपाल का विज़ट किया निपाल सरसों और अदरत की दुनिया भर में एकस्पोर्ड का सबसे बड़ा मुल्क है दोस्तों ये थी निपाल के बारे में दिलचस्प मालूमात पर मबनी एक वीडियो अगर ये वीडियो आप लोगों के इलम में अजाफे की एक बड़ी वज़ा बनी हो तो इस वीडियो को अपने अजीजों अखबाब के साथ वाटसैप और फिस्बूप पर जरूर शेयर करें और मेरी होसला अफजाई के लिए इस वीडियो को लाइक करना अर्गीज नहीं अगली वीडियो तक मुझे दे इजाज़त तो यह था अमारे नेपाल के बारे में आप जिसको पता नहीं था उन्हें पता चल गया होगा बहुतों ने मुझे कमेंट किया था कि नेपाल के बारे में भी हमें बताओ तो उनके लिए मैंने ये वीडियो बनाया है आप लोगों को कैसा लगा थोड़ा पुराना वीडियो था अभी तो काफी चेंज हो चुका है नेपाल ये थोड़ा पुराना वीडियो था पर उर्दु में था इसलिए मैंने आप लोगों को ये वीडियो दिखाया है आप लोगों को कैसे लगा प्लीज कमेंट करके पता है अभी तो आप सभी लोगो को नेपाल के बारे में पता चल चुका होगा तो सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे चैनल को मिलते हैं दूसरे वीडियो में तब तक के लिए बावाई टेक कियर इस्टे होम इस्टे सीव